हेलो दोस्तों, मैं जीत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज के इस वीडियो पर हम देखेंगे एटग्रेड वर्कबुक प्रश्नोत्तर पुस्तिका क्लास एट, विषय है आपका हिंदी, पाठ है आपका तीन, मध्य प्रदेश की संगीत विरासत। यहाँ से देखिए अपने लघु प्रश्न स्टार्ट होंगे। तो चलिए अपन चलते हैं अपने प्रश्नों पर और उनके आंसर्स पर। तो अपना पहला प्रश्न स्टार्ट है, मेहर को संगीत का तीर्थ क्यों कहते हैं? उत्तर अपना मेहर को संगीत का तीर्थ इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ प्रदीयत सरोद वादक उस्ताद अलाउद्दीन खां का जन्म हुआ था, ठीक है ना। अगला है, लता जी की सफलता का मूल मंत्र क्या है? उत्तर है अपना लता जी की इच्छा शक्ति ही उनकी सफलता का मूल मंत्र है। अगर अपन में इच्छा शक्ति है तो अपन कुछ भी कर सकते हैं, तो इच्छा शक्ति अपन को बहुत मायने रखती है अपनी। अगला क्वेश्चन है, जिस समाज में कला का स्थान नहीं वह कैसा हो जाता है? तो जिस समाज में कला का स्थान नहीं वह प्राणहीन हो जाता है। कैसा हो जाता है? प्राणहीन। तो कला का बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है जो कि लघुत्तरीय स्टार्ट होता है यहाँ से, संगीत संजीवनी कैसे बनता है? देखिए, संगीत को आराधना, साधना और प्रार्थना से संजीवनी बनाया है। किसने बनाया है? आराधना, साधना और प्रार्थना ने। क्या बनाया है? संजीवनी। अगला क्वेश्चन है अपना, लता जी को समूचे राष्ट्र की गायिका क्यों कहा जाता है? उत्तर है अपना, उन्होंने हर भाव, धर्म और भाषा के गीतों में अपने स्वरों की संयोजना, इसलिए वे समूचे राष्ट्र की गायिका हैं। तो उन्होंने हर स्वर को अपने स्वरों, मतलब हर धर्म के गानों को अपने स्वरों में संयोजा, इसलिए वो समूचे राष्ट्र की गायिका हैं, ठीक है ना। अगला है, देश कब धन्य हो जाता है? जिस समाज में कुमार गंधर्व जैसे संगीत प्रेमी पैदा हो जाते हैं वह देश धन्य हो जाता है, ठीक है ना। यहाँ से देखिए अपना दीर्घ प्रश्न है। पहला प्रश्न है अपना दीर्घ का, संगीत की महिमा अपने शब्दों में लिखिए। तो देखिए, संगीत की महिमा अनंत है, जितना इसमें डूबोगे उतना पाओगे। संगीत की तरंगों में ऐसी शक्ति है कि वह दीपकों को जला सकती है एवं वर्षा करा सकती है। संगीत मनुष्य की आत्मा को शांति प्रदान करता है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर अपना मूल्यांकन भी रहता है, तो मूल्यांकन देखेंगे। अब मूल्यांकन है अपना थ्री, लघुत्तरीय प्रश्न, मध्य प्रदेश की संगीत अकादमी उस्ताद अलाउद्दीन खां के नाम से क्यों है? तो देखिए, उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत के क्षेत्रों में बहुत प्रख्यात हुए, इस कारण मध्य प्रदेश के संगीत अकादमी का नाम उनके नाम पर है। इस तरह अपन ने इसको देखा। अगला क्वेश्चन है लघुत्तरीय प्रश्न नौ, समाज प्राणहीन कब हो जाता है? जब समाज में कला को स्थान नहीं मिलता तब समाज प्राणहीन हो जाता है।
हर समाज में कला का स्थान होता है। द्वितीय प्रश्न है अपना, मध्य प्रदेश से जुड़े किसी एक संगीतकार के बारे में कम से कम दस पंक्तियाँ लिखी। तो देखिए दस तो पंक्तियाँ नहीं लिखी लेकिन बहुत सारी लिखी हैं। अपना पहला पंक्ति होता है जैसे कि लता मंगेशकर मेरी प्रिय गायिका है, मुझे उनके सभी गाने पसंद हैं। सभी को पसंद है, मैं भी उनके गाने बहुत पसंद करता हूँ। अगला है लता मंगेशकर भारत की प्रसिद्ध गायिका हैं, उन्हें स्वर कोकिला भी कहा जाता है, ठीक है ना। लता मंगेशकर जी का जन्म 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में हुआ था। कहाँ हुआ था? इंदौर जिले में। इनके पिता का नाम पंडित दीनानाथ मंगेशकर था। उन्होंने संगीत की प्रारंभिक शिक्षा अपने पिता से ली थी। उन्होंने 1942 में मराठी फिल्मों में अभिनेत्री के रूप में अपने करियर की शुरुआत की थी। तो इस तरह ये आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके सबके दोस्तों की मदद हो सके। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।